ब्रेकफास्ट में करते हैं शो की शुरुआत इस वक्त की बिग ब्रेकिंग के साथ, जो कि आ रही है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से, जहां पर कोहराम मच गया। जी हां, शुरुआत हुई अमेरिकी बाजारों से, जहां पर भारी भरकम गिरावट देखने को मिली, और वो इसलिए क्योंकि अब डर बैठ गया है कि कहीं ना कहीं अमेरिकी बाजार क्या मंदी की चपेट में आ जाएंगे। इसी कारण हमने देखा GiftNifty आज साढ़े तीन सौ अंकों की भारी गिरावट के साथ कारोबार करता हुआ शुरुआत करता दिखा है। तीन सौ पैंसठ अंकों की जोरदार गिरावट डाउ फ्यूचर्स में आई है। नैस्डैक फ्यूचर्स की बात करें तो यहां पर भी हम देख रहे हैं साढ़े चार सौ अंकों की बड़ी भारी गिरावट दिखी है। एशियाई market पूरी तरह से पस्त है, जहां पर तीन से छह साढ़े छह परसेंट की गिरावट दिख रही है। जापानीज market Nikkei इस समय साढ़े इक्कीस सौ पॉइंट्स गिरकर कर रहा है कारोबार। और सुबह सुबह जितनी कमोडिटीज थोड़ा रिकवरी लेकर खुली थी, वहां सब रिकवरी गायब हो चुकी है। कच्चा तेल, सोना, चांदी, मेटल सब पस्त हो गए हैं। अब क्या कारण है इस तरह की भारी भरकम गिरावट का और आगे के क्यूज कैसे हैं, ये समझ लेते हैं। दीपांशु हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। Deep, it's a mad mad Monday, मतलब जिस तरह की ओपनिंग दिखाई दे रही है, क्या कारण है, कैसा डर है कि पूरा market लाल निशान में रंगा है?
Absolutely. सडनली एक हफ्ते पहले तक जो कोई बात भी नहीं कर रहा था मंदी की, वहां पर आपके लिए एक स्लो डाउन का डर आते हुए दिख रहा है। लास्ट वीक फेड पॉलिसी थी, बैंक ऑफ जापान की पॉलिसी थी, बैंक ऑफ जापान ने रेट बढ़ाए, वो बाजार मान रहा है कि बहुत जल्दी करी है इन्होंने रेट बढ़ाने में, और फेड ने रेट्स नहीं घटाए, जो सब मान रहे थे कि नहीं घटाए, बट अब पोस्ट पॉलिसी सबको लग रहा है कि नहीं नहीं तभी आपको रेट घटा देने चाहिए थे, सितंबर का क्यों इंतजार कर रहे हैं। बट नेवरदलेस बाजार हम इन चीज़ों पर काफ़ी ज़्यादा रिएक्ट कर रहे हैं। अमेरिकी फ्यूचर्स में कोहराम मचा हुआ है, जापान के बाजारों में फिर पाँच परसेंट से ज़्यादा, इनफैक्ट इस समय छः परसेंट नीचे आपको जापान के बाजार दिख रहे हैं। Nikkei अब ऊंचाई से 20 परसेंट लुढ़क चुका है, यानी कि जो हम बात करते हैं Bear Market की, Nikkei टेक्निकली आपका Bear Market में आ गया और तीन हफ्ते में ये हुआ है क्योंकि जुलाई 2011 जुलाई को Nikkei ने नया हाई बनाया था, तो तीन हफ्ते में 20 परसेंट लुढ़क गया है। ये कोविड के बाद की सबसे फास्टेस्ट फॉल आपको आती हुई दिख रही है और टेक्निकली Bear Market में आपके लिए Nikkei आ चुका है। वहीं अमेरिकी फ्यूचर्स का तो आपको बुरा हाल दिख ही रहा है। मंदी के डर से यूएस में कोहराम मचा हुआ है। 600 अंक का आपने फ्राइडे को डाउ को लुढ़कते हुए दिखाया, चालीस हजार के नीचे बंद हुआ है। नैस्डैक आपके लिए ढाई परसेंट, तो रसल 2000 जो इनका स्मॉल कैप इंडेक्स है साढ़े तीन परसेंट आपके लिए लुढ़कते हुए दिखाए। विक्स एक दिन में 25 परसेंट उछला है आपका। बेरोजगारी जो है वो अनुमान से ज्यादा आई है, 4.1 परसेंट का अनुमान था, वहां से बढ़कर 4.3 परसेंट पर आई है। करीब करीब तीन साल की ऊंचाई पर इनकी बेरोजगारी है। वहीं जो नई लॉब, नई जॉब जुड़ी हैं वो एक लाख चौदह हजार है और बाजार का अनुमान एक लाख पिचासी हजार था, तो वहां से काफी डर बन रहा है कि ये इतनी तेज गिरावट कैसे हुई है। दस साल की बॉन्ड यील्ड आपकी फिसल कर पौने चार परसेंट पर पहुंच गई, दिसंबर 2023 के बाद का सबसे निचला स्तर है। तो सडनली बाजार में एक मंदी का डर आ गया जो एक हफ्ते पहले तक कोई इसके बारे में बात भी नहीं कर रहा था। यूरोप में डेढ़ से ढाई परसेंट की गिरावट देखी और जैसा आप बता रही थी कच्चा तेल इस साल के निचले स्तर पर है, डॉलर इंडेक्स आपका साढ़े चार पांच महीने के निचले स्तर पर है। तो कोहराम मचा हुआ है Global Markets में, एक बहुत ज्यादा डर का माहौल सडनली पिछले तीन चार ट्रेडिंग सेशंस में बन चुका है।
चलिए धन्यवाद दीप वो हाइलाइट्स रखने के लिए। लेकिन ये स्थिति उत्पन्न क्यों?